Hi friends, welcome back. आज मैं आपके सामने दो ऐसे सेंटेंस लेकर आया हूं जो स्पोकन इंग्लिश की बिल्कुल जान होते हैं और इन सेंटेंसेस को दोस्तों बहुत बार बोला जाता है। हम एक दिन के अंदर लगभग इन सेंटेंसेस को 100 से 150 बार हम ज़रूर बोलते हैं। दोस्तों आइए चलते हैं अपने उन दो छोटे-छोटे लेकिन बड़े खूबसूरत मोहब्बत भरे सेंटेंसेस की तरफ। दोस्तों पहला सेंटेंस हमारा है पढ़ने की आदत डाल लो। तो ऐसे सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या हो? ऐसे सेंटेंस का स्ट्रक्चर होगा दोस्तों, make a habit, make a habit of, of नहीं of, make a habit of V one plus में I N C. अब जो भी यहाँ पर एक्शन है, जो भी काम है, उसके साथ में दोस्तों we one के साथ I N G का यूज होगा। जैसे मैं सेंटेंस को फॉर्म करूं इसी को, तो आप इस सेंटेंस को लिखोगे make a habit of studying, make a habit of studying, लिखने की आदत डाल लो। Make a habit of writing, खेलने की आदत डाल लो। Make a habit of playing. आपका कोई भी फ्रेंड, आपका कोई भी फ्रेंड किसी भी जगह लेट आता है हमेशा, तो उसको आप एक सलाह देते हो और वो सलाह इसी स्ट्रक्चर में दोगे कि भाई साहब टाइम पर आने की आदत डालो। Make a habit of coming on time. सुनने की आदत डाल लो। Make a habit of listening. News सुनने की आदत डाल लो। Make a habit of listening to news. Homework करने की आदत डालो। Make a habit of doing your homework. तो दोस्तों इस तरीके के जो सेंटेंस हैं वो बहुत बोले जाते हैं और आप हजारों सेंटेंसेस इस स्ट्रक्चर पर बना सकते हो। नेक्स्ट हमारा जो छोटा सा प्यारा सा सेंटेंस है दोस्तों, उसमें मैंने लिखा है कि पढ़ना ज़रूरी है, यानी ये काम करना ज़रूरी है। जो भी यहाँ पर आदत जिस काम की हमने डाली है उसको ही हम यहाँ कहते हैं कि भी ये काम करना ज़रूरी है। इन दोनों सेंटेंसेस को आप इकट्ठा करके भी बोल सकते हो कि पढ़ने की आदत डालो, पढ़ना ज़रूरी है। तो इस सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर हमारा रहेगा दोस्तों वो रहेगा V one plus I N C is must. ये स्ट्रक्चर दोस्तों हमारा रहेगा V one plus I N C is must. इस सेंटेंस को अगर मैं लिखूं तो मैं लिखूंगा studying is must, studying is must. तो इस तरीके से हम लिखेंगे दोस्तों स्टडिंग इज मस्ट, लिखना जरूरी है, राइटिंग इज मस्ट, बोलना जरूरी है, स्पीकिंग इज मस्ट, नाचना जरूरी है, डांसिंग इज मस्ट, टाइम पर आना जरूरी है, coming on time, coming on time is must. तो प्यारे साथियों, इन दोनों सेंटेंसेस को आप एक साथ भी बोल सकते हो। जैसे मैंने कहा कि लिखने की आदत डाल लो, लिखना जरूरी है, तो लिखने की आदत डाल लो, writing, sorry, make a habit of writing, लिखना जरूरी है, राइटिंग इज मस्ट। तो इकट्ठा कर कर बोले तो भी make a habit of writing, writing is must. खेलने की आदत डाल लो, खेलना जरूरी है, make a habit of playing, playing is must. Dance करने की आदत डाल लो, डांस करना जरूरी है, make a habit of dancing, dancing is must. तो प्यारे साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको ये वीडियो कैसी लगी, किस तरीके की आपको ये वीडियो लगी है उसके बारे में आप जरूर मुझे कमेंट में बताएं, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय।